हेलो फ्रेंड्स, तो हम डीटी का नेक्स्ट रिवीजन लेक्चर स्टार्ट करते हैं। आज के रिवीजन लेक्चर में जो टॉपिक हम स्टार्ट करने वाले हैं वो है सर्च एंड सीजर। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग सा टॉपिक है एंड बहुत अच्छे से हम इसको रीड करेंगे। तो हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको एक चार्ट दिख रहा होगा यहाँ पे, सर्च एंड सीजर। एंड इसमें क्या होता है कि हमें दो पार्ट में इसको रीड करना है। पहले तो हमें ये देखना है कि आईटी अथॉरिटी की क्या पावर्स है सर्च एंड सीजर के रिगार्डिंग, मतलब कैसे वो सर्च कंडक्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पे सर्च कंडक्ट करते ही वो सीधा डिमांड नोटिस इशू नहीं कर सकते हैं, क्योंकि उनको असेसमेंट करना होता है, प्रॉपर्टी का, लाइबिलिटी का, सब असेसमेंट होने के बाद के अंदर यहाँ पर डिमांड नोटिस इशू होता है। इसलिए हमें दूसरा जो पार्ट है इसका असेसमेंट वो भी रीड करना पड़ता है, ठीक है। तो आज हम जो पार्ट स्टार्ट करने वाले हैं वो है पावर्स, ठीक है। सबसे पहला पॉइंट आता है when search can be authorise. तो सर्च कब होगी, तो आ, किन किन केसेस ऐसे हो सकते हैं जिनमें सर्च कंडक्ट की जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर आपको एक चार्ट दिख रहा है, इसमें सबसे पहले ये बोलता है if the IT authority has reason to believe, अगर आईटी अथॉरिटी के पास में रीज़न टू बिलीव है, किन बातों के रिगार्डिंग, दो बातों के रिगार्डिंग। नंबर फर्स्ट क्या आता है, notice under section one forty forty two one और summon under section 131 issued or might be issued and the assessee failed to produce and, uh, or will not produce such books of accounts and documents. तो ये क्या बोल रहा है बेसिकली, असेसमेंट प्रोसीजर के अंदर हम देखते हैं कि, uh, सेक्शन 142(1 के अंदर जो, uh, एओ है वो क्या कर सकता है, नोटिस इशू कर सकता है बुक्स ऑफ अकाउंट्स और डॉक्यूमेंट प्रोड्यूस करने के लिए। तो यहाँ पे हम रीड करेंगे बाद में कि पिछले 3 साल के डॉक्यूमेंट्स मंगाए जा सकते हैं। तो अगर जो आईटी अथॉरिटी है उनके पास रीज़न टू बिलीव है, मतलब कुछ बेसिस पर उनको ये लगता है कि अगर 142(1 के अंदर नोटिस इशू किया गया या फिर 131 के अंदर समन इशू किया गया तो जो असेस, असेसी है वो उसका रिप्लाई नहीं करेगा, या फिर जो भी बुक्स ऑफ अकाउंट्स और, अ, जो भी, अ, books of accounts and documents produce करने के लिए उसको बोला जाएगा वो उसको प्रोड्यूस नहीं करेगा। तो पहला रीज़न क्या हो गया कि या तो इशू हो चुका है, issued and might be issued, दोनों वर्ड लिखे हुए हैं यहाँ पे, या तो इशू हो चुका है ये नोटिस एंड समन, या फिर इशू करेंगे तो असेसी है वो रिप्लाई नहीं करेगा। तो दोनों ही केसेस के अंदर यहाँ पर अगर आईटी अथॉरिटी के पास इस बात का रीज़न टू बिलीव है तो यहाँ पर सर्च कंडक्ट हो सकती है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट क्या बोलते हैं, any person in the possession of any money, jewellery और other valuable article and such asset has not been disclosed would not be disclosed for the purpose of IT Act. तो सेकंड पॉइंट ये क्या बोलता है कि मान लो किसी पर्सन के पास में कोई भी मनी है या फिर ज्वेलरी है या फिर कोई अदर वैल्यूएबल आर्टिकल और थिंग है जो, अ, आईटी अथॉरिटी को ऐसा लगता है किन्हीं रीज़न के बेसिस पे, हो सकता है उसका पास्ट रिकॉर्ड ऐसा है, अ, किसी असेसी का, तो या तो उस, अ, उसने डिस्क्लोज नहीं किया है, हैज़ नॉट बीन डिस्क्लोज्ड और वुड नॉट बी डिस्क्लोज्ड, या फिर वो डिस्क्लोज नहीं करेगा अगर उसको डिस्क्लोज करने का बोला गया या फिर कोई भी इनकम टैक्स की प्रोसीडिंग हुई उस केस के अंदर। तो इन दोनों केसेस के अंदर अगर आईटी अथॉरिटी के पास रीज़न टू बिलीव है तो वो उसके, अ, जो ऑफिशियल प्रीमाइज है वहाँ पर जाके सर्च कंडक्ट कर सकते हैं, ठीक है।
एंड यहाँ पर आपको एक और बात ध्यान रखनी है कि यहाँ पर जो भी रीज़न टू बिलीव रिकॉर्ड करेगी आईटी अथॉरिटी को, अथॉरिटी वो आईटी अथॉरिटी को रीज़न टू बिलीव जो उसने रिकॉर्ड किया है वो किसी और को देने की यहाँ पे नीड नहीं होती है। मतलब यहाँ पर कोई भी पर्सन या कोई अथॉरिटी या फिर अपीलेट ट्रिब्यूनल, यहाँ पर ये अपील नहीं होगा, अपीलेट ट्रिब्यूनल होगा, ठीक है। तो कोई भी अपीलेट ट्रिब्यूनल है या फिर कोई अदर पर्सन है या कोई भी अथॉरिटी कोई रीज़न डिस्क्लोज करने की भी रिक्वायरमेंट नहीं होती है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट आता है procedure to search and seizure. इसकी प्रोसीजर कैसे होगी, तो कौन-कौन जो कौन-कौन ऐसी अथॉरिटी है आईटी अथॉरिटी के अंदर जो इशू कर सकते हैं इसका वारंट, तो ये बोलता है who can authorise search, कौन ऑथराइज कर सकता है। तो यहाँ पर आपको एक लिस्ट दे रखी है, ये लोग हैं वो सर्च को ऑथराइज कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन अगर एडिशनल सीआईटी है या फिर डीआईटी है या जेसी या जेडी है तो उस केस के अंदर ये बोलता है if empowered by CBDT, तो ये ये लोग तो empowered by C D CBDT होंगे तो ही वो ऑथराइज़ कर सकते हैं सर्च को, अदरवाइज़ नहीं कर सकते हैं। लेकिन जो पीसीसीआईटी है, सीसीआईटी है, पीडीजीआईटी है, DGIT, PCIT, CIT, PDIT and DIT, ये लोग हमेशा ही सर्च को ऑथराइज़ करने के लिए ऑथराइज़ कर सकते हैं। इनके पास में राइट होता है कि वो सर्च को ऑथराइज़ कर सकते हैं, ठीक है। आई होप आपको यहाँ तक समझ में आया होगा। नेक्स्ट पॉइंट आता है power of the authorised officer in course of search, ठीक है। तो यहाँ पर सर्च के केस के अंदर जो ऑथराइज्ड ऑफिसर है उसके पास में क्या-क्या पावर्स होती है वो हम रीड करेंगे सर्च के रिगार्डिंग। तो फर्स्ट पॉइंट ये बोलता है enter and search any building, place, vessel, vehicle, aircraft where where has suspect that books of account, money etcetera are kept, ठीक है। तो ये क्या बोल रहा है कि जो भी अथॉरिटी होगी वो कोई भी बिल्डिंग के अंदर या फिर कोई वेसल या कोई एयरक्राफ्ट है या फिर कोई भी व्हीकल है जहाँ पर उनको ये लगता है कि बुक्स ऑफ अकाउंट्स है या फिर कोई प्रॉपर्टी मिलने के चांसेस है, तो वहाँ पर एंटर करके वो सर्च कर सकते हैं। ये पावर्स होती है किसी भी ऑथराइज्ड ऑफिसर के पास में, ठीक है। सेकंड पॉइंट ये बोलता है power to break lock, door, boxes, lock, locker etcetera if keys are not available. तो ये क्या बोलता है कि जो भी ऑथराइज्ड ऑफिसर होगा उसके पास में ये पावर होती है कि अगर किसी डोर की या बॉक्स की या फिर किसी लॉकर या फिर किसी लॉक की की उसको अवेलेबल नहीं हो रही है तो वो उसको ब्रेक कर सकता है, उसके पास ये पावर होती है। थर्ड ये बोलता है require any person who is in control of books of accounts maintain in electronic form to provide the passwords, ठीक है। तो कोई बुक्स ऑफ अकाउंट्स अगर इलेक्ट्रॉनिकली मेंटेन की गई है तो वो उसकी पासवर्ड को मांग सकता है। नेक्स्ट ये बोलता है search any person who has got out of और is is about to get into as in as is in building, vehicle, place and vessel. तो ये क्या बोल रहा है कि जो भी बिल्डिंग, वेसल या फिर कोई भी प्लेस है या फिर कोई भी व्हीकल है या एयरक्राफ्ट है जहाँ पर भी सर्च कंडक्ट हो रही है वहाँ पर जो भी पर्सन है वहाँ पर उनकी भी सर्च हो सकती है, या फिर कोई पर्सन अंदर से बाहर आ रहा है या फिर बाहर से अंदर जा रहा है तो उन जो पर्सन है उनकी भी यहाँ पर सर्च कंडक्ट हो सकती है, ठीक है।
नेक्स्ट ये बोलता है seize any books of accounts, money, bullion, jewellery etcetera found in the search. तो यहाँ पर जो ऑथराइज्ड ऑफिसर होता है वो क्या कर सकता है कि उसको सर्च के अंदर जो भी मनी, बुलियन, ज्वेलरी या फिर कुछ भी आर्टिकल मिलता है वैल्यूएबल, उसको लगता है कि उसको वो सीज करना चाहिए तो वो कर सकता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर आपको इंपॉर्टेंट बात ध्यान रखनी है कि स्टॉक है उसका सीजर नहीं हो सकता है। अगर ब्रैकेट में मैंने लिखा है however stock can not be seized, ठीक है। आई होप आपको यहाँ तक समझ में आया होगा। अब सीजर कितने टाइप के हो सकते हैं? एक तो फिजिकल सीजर जो नॉर्मली होता है कि फिजिकली किसी असेट को उठा के और आईटी अथॉरिटी है वो लेके चली गई, ठीक है। लेकिन यहाँ पर टू टाइप्स ऑफ सीजर हम और देखेंगे, जिसमें है डीम्ड या कंस्ट्रक्टिव सीजर और प्रोहिबिटरी ऑर्डर और ऑर्डर ऑफ रेस्ट्रेंट, ठीक है। तो सबसे पहले हम रीड करेंगे डीम्ड और कंस्ट्रक्टिव सीजर। ये ये कब होता है? जब किसी असेट को सीज करना प्रैक्टिकेबल या पॉसिबल नहीं होता। क्यों नहीं होता? उसके वेट की वजह से या फिर उसके वॉल्यूम की वजह से या फिर उसके नेचर की वजह से, ठीक है। नेचर ऐसा है कि बहुत हार्म हो जाएगा अगर उसको हम उठा के और बाहर लेके गए तो, या फिर उसका वेट इतना ज़्यादा है कि हाँ जो आईटी अथॉरिटी उसको ले जा नहीं सकता, या वॉल्यूम जितना ज़्यादा है कि उसको ले जाया नहीं जा सकता, तो उस केस में यहाँ पर डीम्ड या कंस्ट्रक्टिव सीजर होता है। अब ये कैसे होता है? तो ये बोलता है authorised officer may serve an order to the owner or the person who is the immediate possession that he shall, uh, shall not remove, deal with, part with such asset without approval of the authorised officer. तो यहाँ पर जो ऑथराइज्ड ऑफिसर है वो क्या करेगा कि उस असेट का जो भी ओनर है या फिर जिसके भी पोजीशन में वो असेट है उसको वो एक ऑर्डर देगा। क्या ऑर्डर देगा कि आईटी अथॉरिटी के अगले आदेश तक वो उसको डील नहीं कर सकता। डील नहीं कर सकता मतलब उसको सेल नहीं कर सकता या उसका कुछ भी यूज़ नहीं कर सकता, उसका पार्ट नहीं कर सकता या उसको रिमूव नहीं कर सकता। तो इस तरीके का ऑर्डर देके यहाँ पे डीम्ड या कंस्ट्रक्टिव सीजर है वो हो सकता है, ठीक है। नेक्स्ट आता है प्रोहिबिटरी ऑर्डर और ऑर्डर ऑफ रेस्ट्रेंट। तो ये क्या बोल रहा है कि नॉट प्रैक्टिकल और possible to take the physical possession of books of account and asset. तो ये भी सेम है, लेकिन यहाँ पर रीज़न अलग होगा, मतलब वेट, वॉल्यूम या फिर नेचर वाला रीज़न ना होकर किसी और रीज़न की वजह से यहाँ पे प्रैक्टिकेबल नहीं है या पॉसिबल नहीं है उस असेट या बुक ऑफ अकाउंट को यहाँ पर सीज करना। तो उस केस में भी क्या होगा, सेम होगा। आईटी अथॉरिटी क्या करेगी, जो भी उसका ओनर है या जिसके पोजीशन में वो गुड्स है उसको वो ऑर्डर देगी कि आईटी अथॉरिटी के अगले ऑर्डर से वो उसको रिमूव ना करे या फिर डील ना करे या फिर कुछ भी उसका पार्ट वगैरह ना करे, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल क्या हो सकता है कि मान लो किसी भी बिल्डिंग के अंदर या किसी प्रीमाइज बिजनेस प्रीमाइजेस के अंदर वहाँ पर सर्च कंडक्ट हो रही है। अब वहाँ पर एक एम्प्लॉय काम करता है, उसकी सैलरी बहुत कम है लेकिन उसके पास में बहुत ज़्यादा प्रॉपर्टी है। तो आईटी अथॉरिटी को इस बात का शक है कि वो जो प्रॉपर्टी है वो उसके ओनर की है, ठीक है। तो उस केस के अंदर यहाँ पर क्या करेगी आईटी अथॉरिटी, उस एम्प्लॉय को एक नोटिस देगी कि आईटी अथॉरिटी के अगले ऑर्डर तक वो उस प्रॉपर्टी को डिस्पोज ऑफ या फिर डील ना करे, ठीक है। तो इस तरीके का जो ऑर्डर होता है उसको हम बोलते हैं प्रोहिबिटरी ऑर्डर और ऑर्डर ऑफ रेस्ट्रेंट, ठीक है। तो इसके साथ ही हमारा आज का रिवीजन लेक्चर कंप्लीट होता है। आई होप आपको समझ में आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट रिवीजन लेक्चर में। Thank you.